इस आदमी के पास छत पर चढ़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, लेकिन छत पर पहुंचकर दंग रह गया। शहर अब एक समुद्र बन गया है और उसके पैरों के नीचे का छोटा सा घर जो अधिक समय तक नहीं टिक सकता। उसी समय 250 किलोमीटर दूर फ्लोरिडा में बेहद दुर्लभ बाढ़ आ रही है और पुलिस निवासियों को जगह खाली करने का निर्देश दे रही है। भारी बारिश ने इस शहर को समुद्र में बदल दिया है। यहाँ पे टॉम और जैक व्यस्त है क्योंकि उन्हें आज रात को दो मिलियन डॉलर सुरक्षित रूप से पहुँचाने होंगे। फिर यात्रा के समय टॉम का ध्यान भटक जाता है और वह ट्रक एक बाढ़ से टकराता है और ट्रक उसी स्थान पर रुक जाता है। टॉम बैकअप के लिए मुख्यालय को कॉल किया और अगर बैकअप तेज है तो भी तेजी से बढ़ते बाढ़ का सामना करने में ढाई घंटे लगेंगे। अभी यह दोनों घबरा रहे थे। तभी दूर से एक बड़ा ट्रक आया। ट्रक में बैठे लोग मदद करने का दिखावा कर रहे हैं। यह एक चोरों का गैंग है जो तूफान का फायदा उठाकर पैसे चुराने की योजना बनाकर आए थे। अभी जैक को खतरे का एहसास होता है और टॉम की मौत हो जाती है। डाकू इस समय बहुत क्रोधित हो गया और वह जोर जोर से चिल्लाने लगा। दरअसल यह डाकू किसी को मारना नहीं चाहती थी, यह लोग सिर्फ पैसे हड़प कर भागना चाहती थी, लेकिन कई मिनटों तक चिल्लाने के बाद भी कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। वह पैसे लेकर जा चुका है।